हेलो बच्चों, गुड मॉर्निंग, नमस्कार। कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करते हैं आप लोग अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और अपनी पढ़ाई में शानदार तरीके से व्यस्त होंगे। बेटा जी, आज हम लोग वन शॉट, एक शॉट में करने वाले हैं टॉपिक को, जिसका नाम है नियंत्रण एवं समन्वय। नियंत्रण एवं समन्वय को हम लोग शानदार तरीके से आज खत्म करेंगे एक ही वीडियो में। पूरा का पूरा अंतःस्रावी तंत्र और पूरा का पूरा मानव मस्तिष्क हम लोग एक शॉट में करने वाले हैं। तो आइए बड़ा शानदार तरीके से आज की क्लास को स्टार्ट करते हैं। मैं मनीष शुक्ला, डीएलएस एजुकेशन Vidyakul के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे आप सभी बच्चों का तहे दिल से स्वागत करता हूं। एक बार थम्स अप करके बताइएगा, ऑडियो वीडियो क्लियर है सब? सभी लोग राजी हैं? सब लोग कॉपी पेपर लेके बैठे रहिए। तो आइए क्लास को स्टार्ट करेंगे शानदार तरीके से। बहुत बढ़िया। आइए, सबसे पहली बात जो हम लोगों को इसमें करनी है वो किस रूप में करनी है, तो इसमें हम लोगों को देखना है क्या-क्या, पहले हम लोग वो सुन लेते हैं। हमें इसमें सबसे पहला देखना है अंतःस्रावी तंत्र के बारे में। अंतःस्रावी तंत्र के बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे। पहला तो ये देखना है हमें। फिर ये अंतःस्रावी तंत्र हम लोग दो खंडों में देखेंगे। पहला मानव के रूप में देखेंगे और दूसरा हम लोग पौधों में यानी पादप में देखेंगे। ठीक है। दूसरा हम लोगों को जो इसमें मुख्य टॉपिक करना है वो करना है मानव मस्तिष्क से संबंधित। मानव मस्तिष्क से संबंधित बातें करनी है और कुछ स्पेशल बातें हम लोग इसमें और करेंगे। पौधों में स्पेशल टास्क या स्पेशल टर्म्स के बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे। ठीक है, तो इतनी बातों को हम लोगों को इसमें कवर अप करना है बहुत आसानी से और कम समय में हम लोग इसको खत्म कर सकते हैं। But the condition is that, इसमें शर्त ये रहेगी कि सबसे पहले ये तो देख लें कि कितने क्वेश्चन आ रहे हैं इस प्रश्न से, इस चैप्टर से कितने प्रश्नों के आने की संभावना है। तो मैं बता दूं, लॉन्ग क्वेश्चन में एक क्वेश्चन आ सकता है। कैसे कैसे क्वेश्चन आते हैं तो मैं आप लोगों के लिए लेकर के आया हूं एक पीवाई का पेज, जिसमें ये आपको पता चलेगा कि कौन-कौन से प्रश्न परीक्षा में आए हुए हैं। आइए उसको भी देख लेते हैं कौन-कौन से प्रश्न आए हुए हैं। उसके बाद हम लोग आज की क्लास को शानदार तरीके से स्टार्ट करेंगे। ज़्यादा नहीं पढ़ना हम लोगों को, बहुत कम पढ़ना है लेकिन सॉलिड पढ़ना है। ठीक है, ये आपके पीवाईक्यू हैं जो बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं, जो कि आपके परीक्षा के दृष्टिकोण में बहुत ही शानदार रोल प्ले करने वाले हैं। इनके इर्द गिर्द ही पेपर बनता है। हम लोग सारी कहानी को लाइन बाय लाइन डिस्कस करेंगे, एक एक करके डिस्कस करेंगे, आराम आराम से। देख लेते हैं क्या क्या है इसमें क्वेश्चन। तो पहला क्वेश्चन है एक तंत्रिका कोशिका की संरचना, यानी ये इंपॉर्टेंट हो गया कि आपको तंत्रिका कोशिका की संरचना बनाने आनी चाहिए।
दूसरा, इसके कार्यों को जानकारी होनी चाहिए। जो स्पेशल टर्म लिखा था मैंने उसमें देखिए ये क्वेश्चन आया है, पौधों में प्रकाशानुवर्तन किस प्रकार होता है। प्रकाशानुवर्तन क्या है, गुरुत्वानुवर्तन क्या है, रसायनानुवर्तन क्या है, ये डिस्कस करेंगे। मानव मस्तिष्क का स्वच्छ नामांकित चित्र बनाते हुए वर्णन करना है। लॉन्ग क्वेश्चन है, वीवीआईपी, ठीक है। और इसके बाद किन्हीं तीन पादप हार्मोनों का नाम, उनके कार्यों के बारे में भी एक्सप्लेन करना है आपको। आयोडीन युक्त नमक खाने की सलाह क्यों दी जाती है, इसकी जानकारी भी हम लेंगे। और एक ग्रंथि जो दी हुई है, एड्रिनल ग्रंथि, वह उनके कार्यों का वर्णन कीजिए। हम लोग एक एक कॉन्सेप्ट को, एक एक क्वेश्चन को शानदार तरीके से सॉल्व करने वाले हैं। लेकिन उसके लिए एक बात और बता दूं कि अभी कॉपी और पेन अगर लेके नहीं बैठे हैं तो लेकर के बैठ जाइए, क्योंकि आज की क्लास बहुत ही शानदार है और इनमें से कोई एक या दो क्वेश्चन आपके एग्जाम में टकराने के चांसेस हैं। एक लॉन्ग यानी विस्तृत उत्तरी प्रश्न, जबकि दूसरा शॉर्ट क्वेश्चन आ सकता है। तो आइए क्लास को शानदार तरीके से स्टार्ट करेंगे। सबसे पहली बात हम लोग डिस्कस करेंगे अंतःस्रावी तंत्र पे। मानव अंतःस्रावी तंत्र के बारे में हम लोगों को डिस्कशन करना है। तो सबसे पहली बात यही जान लेते हैं कि अंतःस्रावी तंत्र क्या है। देखिए, हमारे शरीर में, हमारे शरीर में दो तरह की ग्रंथियां होती हैं। एक को कहते हैं बाह्य स्रावी ग्रंथि और एक को कहते हैं अंतःस्रावी ग्रंथि, ठीक है। अब बाह्य स्रावी ग्रंथि हो गई, अंतःस्रावी ग्रंथि हो गई, तो पहला क्वेश्चन ये कि ग्रंथि क्या है। तो मैं बताऊं अगर आपको कि ग्रंथि क्या है, तो आपसे अगर कोई पूछे कि what is gland, ग्रंथि क्या है, तो आप बताएंगे कि या तो कोई कोशिका, या तो कोई अंग, या तो कोई ऊतक, बल्कि ऊतक को पहले कर दीजिए, ऊतक और अंग। कोई भी कोशिका, कोई भी ऊतक या कोई भी अंग जिससे किसी रसायन का स्रावण होता हो, किसी रसायन का क्या होता हो बच्चे, स्रावण होता हो। और अगर कोई ग्रंथि है, यानी कोई कोशिका है, कोई ऊतक है या कोई अंग है जिससे किसी रसायन का स्रावण हो रहा है, तो ऐसे अंग को या ऐसे ऊतक को या ऐसी कोशिका को ही क्या नाम दिया जाता है, ग्रंथि नाम दिया जाता है। यानी ग्रंथि क्या है? ग्रंथि कोई कोशिका हो सकती है, कोई ऊतक हो सकता है, कोई अंग हो सकता है जिससे किसी रसायन का स्राव हो, ठीक है। अब दूसरी बात कि ये ग्रंथियां दो तरह की हो सकती हैं। कितने तरह की? दो तरह की। किस आधार पे अभी हम उसको डिवाइड करेंगे देखेंगे, लेकिन नाम जानते रहिए। एक को कहते हैं अंतःस्रावी ग्रंथि और एक को कहते हैं बाह्य स्रावी ग्रंथि। अंतःस्रावी और बाह्य स्रावी ग्रंथि, और इन्हीं के बारे में हम लोगों को आज चर्चा पूरी तरीके से कंप्लीट करनी है, यानी पूरा का पूरा टॉपिक हमारा इन्हीं के इर्द गिर्द घूमने वाला है। बोलिए राजी खुशी तैयार हैं सब? बहुत बढ़िया। तो आइए डिस्कस करते हैं सबसे पहले अंतःस्रावी तंत्र को, या अंतःस्रावी क्या है। अंतःस्रावी तंत्र के अंतर्गत अंतःस्रावी ग्रंथियां व उनसे निकलने वाले हार्मोन आते हैं। इसका मतलब क्या? इसका मतलब ये कि अंतःस्रावी ग्रंथि से जिस रसायन का संश्लेषण होता है, जिस रसायन का स्रावण होता है, वो रसायन कौन है? तो वो हार्मोन है। पहली बात एक नंबर में पूछ लिया। क्या पूछेगा कि अंतःस्रावी ग्रंथि से किस चीज का स्रावण होता है, तो आप बताएंगे हार्मोनों का स्रावण होता है। एक कंफर्म हो गया नंबर। अच्छा आगे, अंतःस्रावी तंत्र का कार्य हार्मोन का स्रावण करना और उसे रुधिर के साथ मिलाना होता है। यानी दूसरा पॉइंट क्या मिला कि जो हार्मोन बना उसको कहाँ मिला दिया जाता है? रुधिर में। और रुधिर पूरा शरीर में क्या करता रहता है? घूमता रहता है। तो जो हार्मोन मिला है वो डिफरेंट डिफरेंट अंगों तक पहुंचता है, जहां उसको काम करना होता है वहां वो काम करता है। जिस जगह पे काम करता है उसको टारगेट ऑर्गन बोलते हैं या टारगेट अंग बोला जाता है। ठीक, आगे हार्मोन के बारे में एक बात है कि हार्मोन एक प्रकार का रासायनिक संदेश वाहक है, केमिकल मैसेंजर है, रसायन संदेश वाहक है जो किसी विशेष ऊतक या अंग को प्रभावित करता है। अर्थात वह विशिष्ट ऊतक किसी कार्य को करे या ना करे, इस बात को कौन बताएगा? तो इस बात को बताता है हार्मोन बताता है। बात समझ में आ गई। ये तो रही एक बात। दूसरी बात क्या है, आगे बढ़ते हैं। इसका एक मेन रोल होता है होम्योस्टेसिस को बनाए रखना। किसका? हार्मोन का काम है होम्योस्टेसिस को बनाए रखना। अब होम्योस्टेसिस का मतलब क्या है? मैंने बार बार बताया है होम्योस्टेसिस क्या है। तो शरीर के आंतरिक वातावरण और बाह्य वातावरण, यानी शरीर के बाहर जो एटमॉस्फेयर का वातावरण है, इस वातावरण और शरीर के अंदर के वातावरण के बीच में संतुलन बनाए रखने की क्रिया को ही क्या कहते हैं? होम्योस्टेसिस कहते हैं। राजी खुशी बढ़ेंगे अगले कॉन्सेप्ट की ओर। अगला कॉन्सेप्ट आप लोगों के सामने अंतःस्रावी और बाह्य स्रावी में डिफरेंस के रूप में। एक स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, हो सकता है कि इस बार परीक्षा में ये आ जाए, चांसेस हैं। तो पहली बात क्या बताई गई पहला पॉइंट क्या बताया गया कि अंतःस्रावी से निकलने वाला जो पदार्थ है उसका नाम क्या है? हार्मोन है। और बाह्य स्रावी से निकलने वाले पदार्थ का नाम एंजाइम है। दूसरी बात, अगर नलिका की बात करें तो इसमें कोई नलिका नहीं होती। अभी अभी आपने पढ़ा कि यह रुधिर में अपने प्रोडक्ट को, अपने उत्पाद को यानी अपने हार्मोन को डालता है, लेकिन इसके लिए नलिका की जरूरत होती है। यह एक पाइप के द्वारा अपने प्रोडक्ट को, अपने उत्पाद को, अपने एंजाइम को एक जगह से दूसरे जगह पहुंचाता है। ठीक, अगली बात, इससे जो स्रावित होता है वो कहाँ जाता है? तो रुधिर में जाता है और ये किसी नलिका में जाता है। हो गया। टारगेट अंग इसमें कौन हो सकता है? यह ग्रंथि से कहीं दूर स्थित होता है। जिस ग्रंथि से निकलने वाला हार्मोन होगा वो वहीं काम न करके किसी दूसरे अंग पे कहीं दूर जा करके अपना काम करता है, लेकिन ये ग्रंथि के पास ही अपना काम करते हैं क्योंकि पाइप बहुत दूर नहीं जा सकती। मात्रा, इनकी मात्रा आवश्यकता अनुसार कम होती है, लेकिन इनकी तुलना में इनकी मात्रा वास्तव में ये भी कम है, लेकिन इनकी तुलना में अधिक होता है। एक शॉर्ट स्क्रीन बना लीजिएगा, आगे बढ़ेंगे। डन, ओके। चलिए अब कुछ ग्रंथियों की कहानी है। ये मैं एक चार्ट लेकर के आया हूं और इस चार्ट में आपको विभिन्न ग्रंथियों के बारे में जानकारी आज मिलने वाली है। इसमें कितनी मुख्य हैं वो मैं टिक कर दूंगा आपके लिए, लेकिन नाम यहाँ आपको सबके लगभग जानने होंगे। जैसे सबसे ऊपर यहाँ पे ये देखिए, ये ब्रेन वाला हिस्सा है, है ना, ये ब्रेन वाला मस्तिष्क वाला हिस्सा है, और इसमें यहाँ पर एक ग्रंथि पाई जाती है जिस ग्रंथि का नाम है पीनियल ग्रंथि। पीनियल ग्रंथि। और पीनियल ग्रंथि से नीचे एक ग्रंथि और पाई जाती है और इस ग्रंथि को कहते हैं पीयूष ग्रंथि। पीयूष ग्रंथि, ठीक है। यहाँ पर गले के भाग में एक यच के आकार की एक ग्रंथि पाई जाती है, या बटरफ्लाई शेप की होती है, या तितली की तरह होती है, जिस ग्रंथि को नाम दिया गया क्या? थायराइड ग्रंथि। और इस ग्रंथि के बारे में बहुत कुछ आप जानते हैं पहले से, ठीक है। यहाँ सीने के भाग में ये देखिए लंग्स हैं, ये क्या है दोनों लंग्स हैं, और इस लंग्स के भाग में यहाँ पर एक ग्रंथि होती है और इस ग्रंथि का नाम है थाइमस ग्रंथि। थाइमस ग्रंथि। ये किडनी है और किडनी के ऊपर एक ग्रंथि इस प्रकार से पाई जाती है दोनों किडनियों के ऊपर, और इस ग्रंथि का नाम है एड्रिनल ग्रंथि। एड्रिनल ग्रंथि, ठीक है। और यहाँ पीछे की ओर एक ग्रंथि पाई जाती है जो पत्ती की तरह होती है, इस ग्रंथि का नाम है अग्नाशय। अग्नाशय। और लास्ट में ये ग्रंथि है इन दोनों को मिला करके एक साथ बोला जाता है जनद ग्रंथियां। जनन ग्रंथियां या जनद ग्रंथियां दोनों एक ही है। इतनी ग्रंथियों के बारे में एक मोटी मोटी जानकारी लेते रहिएगा। आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से जो इंपॉर्टेंट है उस पर आज हम चर्चा करेंगे, जिसमें थायराइड आपके लिए इंपॉर्टेंट है, पीयूष आपके लिए इंपॉर्टेंट है, अग्नाशय इंपॉर्टेंट है और एड्रिनल इंपॉर्टेंट। यानी टोटल ग्रंथियों की संख्या जो आपको पढ़नी है वो केवल और केवल कितनी, चार के बारे में डिस्कशन करेंगे, जिसमें सबसे पहला नाम आता है पीयूष ग्रंथि का। क्या है पीयूष ग्रंथि? तो बताया गया यह मस्तिष्क के भाग में पाई जाती है। पहला बात तो यह हो गया। दूसरी बात कि ये किस आकार की होती है, तो मटर के दाने के आकार की होती है। जैसे मटर का दाना है, इतू सा होता है, इसी आकार की होती है कौन, पीयूष ग्रंथि। और ये इकलौती ऐसी ग्रंथि है जो अन्य सभी अंतःस्रावी ग्रंथियों पे, जितनी नाम बताए मैंने, उन सारी अंतःस्रावी ग्रंथियों पे अपना कंट्रोल रखती है, अपना नियंत्रण रखती है। इसलिए इस ग्रंथि को मास्टर ग्रंथि के नाम से जानते हैं। बोलो राजी खुशी। आ गई बात समझ में? मास्टर ग्रंथि पूछा जाएगा आपसे कि पीयूष ग्रंथि को मास्टर ग्रंथि क्यों कहते हैं, तो क्या बताएंगे? बताइएगा सीधा सीधा उसको क्या कि पीयूष ग्रंथि अन्य अंतःस्रावी ग्रंथियों पर अपना पूर्ण नियंत्रण रखती है, इसलिए पीयूष ग्रंथि को मास्टर ग्रंथि के नाम से जाना जाता है। बढ़ेंगे, इसमें क्या लिखा है, यह कपाल गुहा मतलब ये के स्फेनॉइड हड्डी में एक गड्ढे में स्थित होती है। ये पॉइंट पूरा याद हो तो नहीं याद हो कोई दिक्कत नहीं है। पीयूष ग्रंथि का लगभग सभी अंतःस्रावी ग्रंथियों पे अपना नियंत्रण होता है, इसलिए इसे मास्टर ग्रंथि भी कहते हैं। तुरंत इसको नोट करेंगे, कॉपी पेन अपने साथ हमेशा रखा करिए, तुरंत नोट किया करिए, ठीक है। आगे, अब पीयूष ग्रंथि के दो भाग होते हैं, एक होता है अग्रपिंडक और एक होता है पश्चपिंडक। अग्रपिंडक को एडिनोहाइपोफाइसिस कहते हैं, याद हो जाए तो बढ़िया और ना याद हो तो कोई दिक्कत नहीं है। जो कि कितना परसेंट पूरे वे पीयूष ग्रंथि का कितना हिस्सा है, तो सत्तर प्रतिशत। ये कितना है टोटल का, तीस प्रतिशत। यानी ज्यादातर भाग कौन सा है, अग्रपिंडक। और अग्रपिंडक से बहुत सारे हार्मोन निकलते हैं जो अन्य अंतःस्रावी ग्रंथियों को क्या करते हैं, रेगुलेट करते हैं, नियंत्रण रखते हैं, ठीक है, ओके। अब बात करेंगे अगले हार्मोन। ये देखिए फिगर है एक, इस फिगर को भी देख लीजिए ध्यान से। ये देखिए, ये इसका अग्रपिंडक का भाग है और ये इसके पश्चपिंडक का भाग है, ठीक है। ये वाला कौन सा है, अग्रभाग है, और ये वाला कौन सा है, पश्च भाग है, ठीक है। बढ़ेंगे अगले स्लाइड पे। अगली स्लाइड आप लोगों के लिए शानदार तरीके से लेकर के आई है, अग्रभाग से निकलने वाले हार्मोन। तो मैंने एक चीज आपको कॉन्सेप्ट में बताई है, उसको याद रखेंगे। क्या है कॉन्सेप्ट, तो बताया गया पारुल आंटी एसटीएफ ने एसटीएफ ने एमएलए को पीटा। बस ये इतने सात हार्मोन हैं, prolactin, somatotropic, thyroid stimulating hormone, follicle stimulating hormone, melanocyte stimulating hormone, luteinizing hormone और एड्रेनोकॉर्टिकोट्रोपिक हार्मोन। नाम बहुत टफ हैं, इन सारे नामों को आपको याद करने की ज़रूरत नहीं है, जो बताऊंगा वही याद रखिएगा। जैसे ग्रोथ हार्मोन को याद कर लीजिए, एस को ग्रोथ हार्मोन या इसी को कहते हैं somatotrophic hormone, somatotrophic hormone, somatotrophic hormone. अब ये क्या करता है? सीधी सीधी बात है, ग्रोथ हार्मोन है तो किससे रिलेटेड होगा? ग्रोथ से रिलेटेड होगा। यानी जब किसी बच्चे में ये बचपन में अगर कम स्रावित हो, यानी ग्रोथ हार्मोन न निकले, तो क्या होगा? बच्चे के अंदर बौनापन हो जाएगा। ये ग्रोथ हार्मोन का काम है। यह पूर्वकाल पिट्यूटरी द्वारा स्रावित होता है। पूर्वकाल पिट्यूटरी मतलब अंत एंटीरियर पिट्यूटरी, अग्रभाग से स्रावित होने वाला सबसे प्रचुर मात्रा में हार्मोन है जो शरीर की कोशिकाओं के विकास को उत्तेजित करता है। ग्रोथ कैसे हो, कितना हो, ये सब कौन देखेगा, कौन ध्यान रखेगा? ये ग्रोथ हार्मोन ध्यान रखेगा। और दूसरा आपको नाम याद रखना है थायराइड उत्तेजक हार्मोन का। ये क्या करता है? ये ये है टी, थायराइड उत्तेजक हार्मोन। ये क्या काम करता है? हमारे यहाँ थायराइड ग्रंथि यहाँ पे है गले में, ठीक है। तो ये थायराइड ग्रंथि कितना काम करेगी, क्या काम करेगी, कितना थायरॉक्सिन हार्मोन बनाएगी, कितना ज़्यादा कितना कम, ये सब कौन देखेगा? ये देखता है थायराइड उत्तेजक हार्मोन, ठीक है। थायरॉक्सिन में कौन कौन सी चीज़ें होती हैं? टी थ्री और टी फोर, ठीक है। टी थ्री और टी फोर कहाँ से प्राप्त होती है? वो हमें प्राप्त होती है आयोडीन युक्त नमक से। एक क्वेश्चन आया था, एक क्वेश्चन आया था और वो यहाँ से था। इसका एक रोल और बताऊंगा मस्तिष्क में, ठीक है। हाँ, तो ये आप स्क्रीनशॉट बना लीजिए और फिर आगे बढ़ेंगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब एंटीरियर पिट्यूटरी में इससे ज़्यादा आपको नहीं पढ़ना। पश्च पिट्यूटरी से पढ़ने वाले दो हार्मोन आपको याद रखनी है, एक ऑक्सीटोसिन याद रखना है और दूसरा वैसेप्रोसिन याद रखना है। वैसेप्रोसिन, इसको वैसेप्रोसिन भी बोलते हैं, वैसोप्रोसिन बोलते हैं, ठीक है। तो सबसे पहली बात हम लोग करते हैं ऑक्सीटोसिन के बारे में। ऑक्सीटोसिन क्या है?
गांव में देखा होगा आपने कि जो गाय या भैंस जिसका बच्चा मर जाता है पैदा होने के बाद, वो दूध देना बंद कर देती है। उसको थनैली ना हो, थनैली ना हो इसलिए उसके दूध को जबरदस्ती निकालने का प्रयास किया जाता है, फिर भी वो लात मारती है, दूध नहीं देती है। तब क्या करता है जो उसको पाला रहता है व्यक्ति, वो बाजार से जाता है, वो इंजेक्शन कीन के ले आता है, इंजेक्शन उसको लगा देता है, उसके बाद उसको दूह लेता है। वो इंजेक्शन किसका? ऑक्सीटोसिन का। ठीक है, आजकल एक और खेल चल रहा है, लौकी राती में हते चुकी हुई, उसको लगा दिया जाता है इसी का सुई, जिससे उसका डेवलपमेंट बहुत बढ़ जाता है और रतिया भर में हते हते हो जाए। माने रात में वो बेचाने लायक थी पाँच रुपया की एगो, दस रुपया की एगो, सवेरे होते वो बीस रुपया पच्चीस रुपया की एगो बेचाई। ये किसका खेल है? ऑक्सीटोसिन का खेल है। गलत बात है, नहीं करना चाहिए, केमिकल को इतना ज़्यादा प्रमोट नहीं करना चाहिए, लेकिन क्या करें, किसानों के सामने मजबूरी है, है ना। आगे देखते हैं ऑक्सीटोसिन को और क्या कहते हैं। इसे लव हार्मोन के नाम से जानते हैं, क्योंकि जब बच्चा माँ के गर्भ से बाहर आने वाला होता है तो ये गर्भाशय की दीवार को सिकोड़ता है, जिससे बच्चा अचानक से बाहर ना निकले, आराम से निकले। तो जब नली सिकुड़ती है, बर्थ कैनाल या जो जन्म वाली नली है जिससे बच्चा बाहर आएगा, उसकी नली को सिकोड़ने का काम करता है, जिसकी वजह से जब बेबी बाहर आता है तो माँ को बहुत ज़्यादा पेन होता है। ठीक है, और उस पेन की वजह से माँ अपने बच्चे से बहुत प्रेम करती है, इसलिए इसे लव हार्मोन के नाम से जाना जाता है। किस नाम से जाना जाता है इसको? लव हार्मोन के नाम से जाना जाता है। हाँ, वो वाला लव मत समझिएगा जो आप लोग कर रहे हैं, लव हार्मोन के नाम से जाना जाता है। दूसर का, इसको लेबर पेन हार्मोन के नाम से भी जाना जाता है, क्योंकि ये माँ को जब बेबी की डिलीवरी होने वाली होती है तो जो दर्द आता है वो इसी की वजह से आता है, तो इसको लेबर पेन हार्मोन भी कहते हैं। लेबर पेन हार्मोन भी इसको कहा जाता है। ये इतनी सारी बातें इसमें लिखी हुई हैं, ध्यान से देख लीजिएगा। बच्चे के जन्म के दौरान पिट्यूटरी द्वारा ऑक्सीटोसिन जारी किया जाता है, क्योंकि ये गर्भाशय की चिकनी मांसपेशियों और स्तनपान कराने वाले स्तनों की मांसपेशियों को प्रभावित करते हैं। गर्भाशय की ग्रीवा के संवेदी खिंचाव रिसेप्टर को उत्तेजित करने के लिए बच्चे के जन्म के दौरान पश्च पिट्यूटरी द्वारा ऑक्सीटोसिन जारी किया जाता है। सारी कहानी मैंने बता दिया आपको, एक शॉर्ट स्क्रीन बना लीजिए इसका। बढ़ेंगे अगली स्लाइड की ओर।
अब देखिए वैसोप्रेसिन क्या है, इसका नाम है anti diuretic hormone. Anti diuretic hormone कौन सा हार्मोन है? तो बताया गया कि ये हमारे शरीर में जल एवं खनिज लवण के नियमन के लिए उत्तरदायी है। कितना जल होना चाहिए, कितना खनिज लवण होना चाहिए, ये सारी बातें कौन डिस्कस करेगा? ये सारी बातें एडीएच के द्वारा होती हैं, वैसोप्रेसिन के द्वारा होती है। कहाँ से निकलता है? तो ये भी निकलता है पश्चिम पिट्यूटरी से, ठीक है। अच्छा, वास्तव में एक बात बताऊं आपको, तो चाहे एडीएच हो चाहे ऑक्सीटोसिन हो, दोनों पिट्यूटरी में गए बनता नहीं है, पश्चिम पिट्यूटरी में नहीं बनता। ये बनता कहाँ पे है? ये बनता हाइपोथैलेमस में है। अभी हाइपोथैलेमस आएगा बताएंगे। तो बनता हाइपोथैलेमस में है, लेकिन हाइपोथैलेमस से ये आके स्टोर होता है कहाँ पे? पश्चिम पिट्यूटरी के भाग में, ठीक है। वैसोप्रेसिन का खेल क्या बताया मैंने? इतना बताया कि ये खनिज लवण और जल के नियंत्रण के लिए उत्तरदायी है। जब लोग ज़्यादा दारू पी लें, शराब मदिरा पान कर लें, उस समय उनका ब्रेन सही से काम नहीं करता, यानी कि यानी कि एंटी डायूरेटिक हार्मोन सही से काम नहीं करता, इस वजह से उनको ज़्यादा पेशाब आती है, यानी ज़्यादा उनको वॉशरूम जाना पड़ता है। काहें? काहें से कि हार्मोन अपना काम नहीं कर रहा होता है, ठीक है। तो इसका एक स्क्रीनशॉट बनाइएगा, आगे बढ़ेंगे। अगली कहानी आती है किसके बारे में? थायराइड ग्रंथि के बारे में, और यही शानदार तरीके से हम लोगों को ध्यान से पढ़ना है। ये देखिए थायराइड ग्रंथि है, ये बटरफ्लाई शेप की होती है। किस शेप की होती है? बटरफ्लाई शेप की, यानी कि तितली के आकार की ग्रंथि है। इसको हम एच शेप भी बोलते हैं, अंग्रेजी वाले इसको एच बोलते हैं, है ना। एच शेप की ये ग्रंथि होती है और इस ग्रंथि से जो हार्मोन स्रावित होता है उस हार्मोन का नाम क्या है? Thyroxine hormone. कौन सा हार्मोन? कौन सा हार्मोन? Thyroxine hormone. और ये थायरॉक्सिन हार्मोन हमारे शरीर की जितने मेटाबॉलिक एक्टिविटीज हैं, जितनी भी मेटाबॉलिक एक्टिविटीज हैं, उन सारी मेटाबॉलिक एक्टिविटीज को कंट्रोल करता है। बिल्कुल, है ना। यानी कि यानी कि जितनी भी उपापचयी क्रियाएं हैं हमारे शरीर में। अब किसी ने ये कहा कि उपापचय क्या है, मैंने कहा देखिए हमारे शरीर में लगातार निर्माणकारी और विनाशकारी क्रियाएं होती रहती हैं। लगातार हमारे शरीर में निर्माणकारी एवं विनाशकारी क्रियाएं होती रहती हैं और निर्माणकारी और विनाशकारी क्रियाओं का मिलाजुला रूप ही क्या कहलाता है? उपापचय कहलाता है। और इन उपापचयी क्रियाओं के ऊपर किसका नियंत्रण होता है? इस थायरॉक्सिन हार्मोन का नियंत्रण होता है।
और इस थायरॉक्सिन हार्मोन में क्या-क्या चीजें होती हैं? तो दो मुख्य रूप से चीज होती है, एक को बोलते हैं टी थ्री और एक को बोलते हैं टी फोर। यानी टी थ्री और टी फोर का मिला जुला रूप थायरॉक्सिन कहलाता है और इस थायरॉक्सिन के बनने के लिए आयोडीन नेसेसरी है। यही से लोग क्या कहता है कि आयोडीन युक्त नमक खाओ, है ना, तो कौन बीमारी होता है? घेंघा नाम की बीमारी हो जाती है। अच्छा, कोई अगर पूछे कि काहे घेंघा हो जाता है, तो बताया गया कि यहाँ पे जो कोशिकाएं हैं इसके अंदर, ये कोशिकाएं टी थ्री और टी फोर जब नहीं बना पाती तो पीयूष ग्रंथि से मैसेज आता है, थायरॉक्सिन, पीयूष ग्रंथि से जो मैसेज आया टीएसएच के द्वारा, थायराइड स्टिमुलेटिंग हार्मोन के द्वारा, और ये थायराइड स्टिमुलेटिंग हार्मोन आ करके थायराइड ग्रंथि से कहता है कि ज्यादा से ज्यादा थायरॉक्सिन बनाओ। उस समय थायरॉक्सिन कहती है कि ऐसा भैया हम प्रयास कर रहे हैं, बन नहीं रहा है, बड़ी मेहनत की है। तो ये क्या कहता है उससे? कहता है तब लोगों की संख्या बढ़ाओ। यहाँ कोशिकाओं की संख्या बढ़ने लगती है और जब बहुत ज़्यादा यहाँ कोशिकाएं बनने लगती हैं तो उसमें स्वेलिंग आने लगती है, सूजन आने लगती है, और इसी सूजे हुए रूप को घेंघा का नाम दिया जाता है, ग्वाइटर का नाम दिया जाता है। बोलो राजी खुशी, समझ में आ गई बात? ओके, चलिए अब बात कर लेते हैं थायराइड में। ये बारी बात लिखी है, या गले के सामने भाग में नीचे। अच्छा एक चीज़ और देखिए, जैसे यच बनाते हैं, एक डंडी ये खींचा, एक डंडी ये खींचा, एक डंडी ये खींचा, तो इसके दो लोब हैं, इस ग्रंथि के भी दो लोब हैं, एक ये वाला लोब है और एक ये वाला लोब है, और दोनों लोब आपस में एक ज्वाइंट से जुड़ा रहता है। इस जोड़ को इस्थमस कहते हैं। क्या कहते हैं? इस्थमस कहते हैं। ठीक है। अच्छा, किस रंग की होती है? भूरे लाल रंग की, तितली जैसी संरचना वाली ग्रंथि है। थायराइड ग्रंथि एकमात्र अंतःस्रावी ग्रंथि है जो बड़ी मात्रा में अपने स्रावी उत्पादों को संग्रहित कर सकती है, मतलब जितना बनाती है उतना वो स्टोर करके रख भी सकती है। बढ़ेंगे आगे। हाँ, इससे क्या निकलता है? थायरॉक्सिन, यानी टी थ्री। टी थ्री का मतलब ट्राई आयोडीन थायरोनिन, इसको टी थ्री बोला गया। पिट्यूटरी ग्रंथि द्वारा स्रावित थायराइड उत्तेजक हार्मोन के जवाब में थायराइड हार्मोन द्वारा स्रावित दो हार्मोन है, है ना? पक्की बात है। चलो, इसमें सबसे प्रमुख टी थ्री और टी फोर हैं जो शरीर की उपापचय दर को प्रभावित करते हैं। सारा कॉन्सेप्ट क्लियर करा दिया मैंने। साठ स्क्रीन मारना हो तो मार लो, नहीं तो कोई बात नहीं। आगे बढ़ें। चलो अगला, very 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 important, क्या नाम, क्या नाम?
तुम बताओगे मैं लिखूंगा। एड्रिनल ग्लैंड कहाँ है? किडनी के ऊपर है सर। ये किडनीज के ऊपर एक ग्रंथि पाई गई और इसी ग्रंथि का नाम दिया गया क्या? एड्रिनल ग्रंथि, एड्रिनल ग्रंथि। और इस एड्रिनल ग्रंथि के अंदर से ढेर सारे हार्मोन बनते हैं, जिसमें मुख्य रूप में हम इसको दो पार्ट में डिवाइड करेंगे। सबसे पहला बाहरी भाग इसका वलकुट का, देखिए इसको जब सेक्शन काट के देखा गया तो इसके दो भाग हैं, एक बाहरी भाग है, एक आंतरिक भाग है। तो जो बाहरी भाग है उसको क्या बोला गया? वलकुट बोला गया। और जो आंतरिक भाग है इसका, इसको क्या बोला गया? मेडुला बोला गया। बोलो राजी खुशी, बोलो राजी खुशी। कहाँ पाई जाती है? अधिवृक्क ग्रंथि प्रत्येक गुर्दे के ऊपरी सतह पर होती है। गुर्दा माने, गुर्दा माने किडनी, किडनी के ऊपरी सतह पे। अधिवृक्क ग्रंथि के दो भाग होते हैं, वलकुट और मेडुला। एक चीज और बता दूं आपसे, लगे हाथ, इसको एड्रिनल ग्लैंड को सुप्रारीनल ग्लैंड भी कहते हैं, सुप्रारीनल ग्लैंड। जो शुद्ध हिंदी आप अधिवृक्क ग्रंथि पढ़ रहे हैं उसका शुद्ध इंग्लिश क्या होता है? सुप्रारीनल ग्लैंड होता है। ठीक है, बढ़ेंगे आगे की ओर, एक शॉर्ट स्क्रीन बनाते चलिएगा। डन। बहुत ज़्यादा पढ़ना जरूरी नहीं, पढ़िए उतना जितना आपके दिमाग में रह सके, बहुत ज़्यादा नहीं पढ़ना। ठीक है, अब इसके कॉर्टेक्स से निकलने वाले तीन हार्मोन जिनके नाम आपको याद हो जाए तो बढ़िया, नहीं याद हो तो डबल बढ़िया, का ऐसे एग्जाम में पूछा नहीं जाएगा। ग्लूकोकॉर्टिकॉइड, मिनरलोकॉर्टिकॉइड और लिंग हार्मोन। ये क्या करता है? ग्लूकोज का नियमन करता है। किसका नियमन करता है? ग्लूकोज का नियमन करता है। ये किसका नियमन करता है? नियमन माने नियंत्रण, कितना होना चाहिए, कम, ज़्यादा, अधिक, ये सब देखता कौन है? यही देखेंगे। मिनरलोकॉर्टिकॉइड किसका? मिनरल मतलब होता है खनिज लवण का, यानी कि खनिज लवणों के बारे में यह नियमन का कार्य करता है। और सेक्स हार्मोन क्या करता है? सेकेंडरी सेक्सुअल कैरेक्टर्स को प्रमोट करता है, यानी द्वितीयक लैंगिक लक्षण को बताता है, रिप्रेजेंट करता है द्वितीयक लैंगिक लक्षणों के लिए।
ठीक है, सेकेंडरी सेक्सुअल कैरेक्टर, जैसे कि पुरुषों की अगर बात करूं मैं तो शोल्डर्स का चौड़ा होना, छाती का चौड़ा होना और आवाज़ का भारी होना, दाढ़ी मूछों का आना, ये सब कैसे हैं, सेकेंडरी सेक्सुअल कैरेक्टर्स हैं जो कि ह्यूमंस में पाए जाते हैं, स्पेशली मेल में पाए जाते हैं। एक शॉर्ट स्क्रीन बनाइएगा, आगे बढ़ेंगे। ठीक है, अब बात करें कि मेडुला से निकलने वाले कौन-कौन से हार्मोन हैं। तो मेडुला से निकलने वाले दो हार्मोन की चर्चा होती है, एक को बोला जाता है एपिनेफ्रिन और दूसरे को बोला जाता है नॉर एपिनेफ्रिन। वास्तव में ये दोनों हार्मोन एक साथ काम करते हैं, एक दूसरे के उल्टा काम करते हैं। जैसे मैंने क्या किया कि मैं सो रहा था और मुझे अचानक से कोई आया और एकदम उड़ो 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 उड़ो, मेरा धड़कन बढ़ जाएगा। क्यों बढ़ जाएगा? क्योंकि अचानक से हमारी शरीर में चेतना नहीं थी, अचानक से हमको आके जगाया गया तो हम बौखला गए और उस समय हार्ट बीट, हृदय की धड़कन हमारा क्या हो गया, बढ़ गया। तो एक काम ये करेगा हृदय की धड़कन बढ़ाने का, तो दूसरा उसको फिर घटाने का काम नहीं करेगा, नॉर्मल करने का काम करेगा, यानी कि जितना पहले था उतना नॉर्मल हो जाए। तो ये दोनों एक दूसरे के उल्टा काम करते हैं। इन दोनों को मिला करके एक साथ क्या नाम दिया गया, थ्री एफ हार्मोन। क्या नाम दिया गया, थ्री एफ हार्मोन कहा गया। थ्री एफ का मतलब फाइट, फियर और फ्लाइट। लड़ो, डरो या फिर भाग जाओ। इसलिए इसको एक और नाम दिया गया, इमरजेंसी हार्मोन। ये कब काम करता है? इमरजेंसी में शरीर को बचाने में ये काम करता है, इसलिए इसे इमरजेंसी हार्मोन भी कहते हैं। एक शॉर्ट स्क्रीन बनाइएगा, आगे बढ़ेंगे। अब अगला जो नाम आता है वो आता है पैंक्रियाज का। पैंक्रियाज यानी अग्नाशय, और इसे एक नाम और देते हैं मिश्र ग्रंथि, मिश्रित ग्रंथि। पूछा जाए मानव शरीर में पाई जाने वाली मिश्रित ग्रंथि का नाम बताइए, तो आप किसका नाम बताएंगे? अग्नाशय का। क्यों क्यों इसे मिश्रित ग्रंथि कहते हैं? क्योंकि इसके अंदर बाह्य स्रावी ग्रंथि और अंतःस्रावी ग्रंथि दोनों के लक्षण पाए जाते हैं, इसलिए इसे क्या कहते हैं? मिश्रित ग्रंथि के नाम से जाना जाता है। इसका बाह्य स्रावी रूप आपने देखा था कहाँ पे? जब हम लोग डाइजेशन कर रहे थे वहां पे एंजाइम्स ढेर सारे बना रहा था, याद आ रहा है। यहाँ पे हम इसके अंतःस्रावी गुण के बारे में बात करेंगे, ठीक है। इसमें कुछ विशिष्ट प्रकार की कोशिकाओं का समूह पाया जाता है जिसे लैंगरहैंस की द्वीपिकाएं कहते हैं। ये देखिए, ये है हमारी कौन सी ग्रंथि? ये अग्नाशयी ग्रंथि है, अग्नाशय, ठीक है। अब अग्नाशय से, अग्नाशय में तीन तरह की मुख्य रूप से कोशिकाएं पाई जाती हैं। एक को बोला गया अल्फा कोशिका, एक को बोला गया बीटा कोशिका और एक को बोला गया है डेल्टा कोशिका। आप डेल्टा को याद न रखें क्योंकि आपके सिलेबस में नहीं है। अल्फा कोशिका से निकलने वाला हार्मोन कौन सा? ग्लूकेगॉन, ग्लूकेगॉन। बीटा कोशिका से निकलने वाला हार्मोन कौन सा? इंसुलिन। इंसुलिन का काम क्या होता है? ब्लड में, हमारे शरीर में रुधिर एक्स्ट्रा, हमारे रुधिर में उपस्थित एक्स्ट्रा ग्लूकोज को, हमारे शरीर में उपस्थित एक्स्ट्रा ग्लूकोज को ये किस में कन्वर्ट कर देता है? ग्लाइकोजन में कन्वर्ट कर देता है। तो यहाँ मैं लिख दूं, यहाँ मैं लिखूं इसको कि ग्लूकोज को किस में परिवर्तित किया, ग्लूकोज को किस में परिवर्तित किया, तो ये ग्लाइकोजन में परिवर्तित कर दिया, ग्लाइकोजन में परिवर्तित किया। किसने परिवर्तित किया? किसने परिवर्तित किया? तो परिवर्तित किया इंसुलिन ने। वापस जब जरूरत होगी, जब हम फास्टिंग पीरियड में होंगे, जब हमारा खाना वाना नहीं मिलेगा, मम्मी मार के भगा देगी, लतिया देगी, बाबू कह देंगे ऐसा तुम अपने घर जाओ, होने रहो, होने अब मत आना घर पे, खाना वाना नहीं देंगे तुमको। उस समय पे ग्लाइकोजन जो स्टोर है इसको परिवर्तित किया जाता है वापस किसमें? ग्लूकोज में। कौन परिवर्तित करता है? ग्लूकेगॉन, ग्लूकेगॉन। अगर हमारे शरीर में, आपके यहाँ क्वेश्चन आया, अगर हमारे शरीर में इंसुलिन की मात्रा कम हो जाए तो क्या होगा? तो जब इंसुलिन का मात्रा कम हो जाएगा माने ग्लूकोज ग्लाइकोजन में परिवर्तित नहीं होगा, यानी रुधिर में ग्लूकोज की मात्रा क्या कर जाएगी? बढ़ जाएगी। और जब रुधिर में ग्लूकोज की मात्रा बढ़ गई तो डायबिटीज नाम की बीमारी हो जाती है। पक्का? राजी खुशी? ओके, बढ़ेंगे आगे की ओर। अगला जनन ग्रंथियां, बस आपको दो नाम याद रखने हैं, दो नाम याद रखने हैं। मेल से निकलने वाला हार्मोन कौन सा? टेस्टोस्टेरॉन। हाँ, वृषण से निकलने वाला हार्मोन कौन सा? टेस्टोस्टेरॉन याद रखना है। और अंडाशय से निकलने वाला हार्मोन एस्ट्रोजन याद रखना है। इससे ज्यादा आपको कुछ नहीं याद रखना है इसमें, ठीक? ओके, आते हैं अब अगले टॉपिक पे, जहां स्टार्ट होगा हमारा प्लांट हार्मोन का हिस्सा। प्लांट हार्मोन, देखिए पौधों में दो तरह के हार्मोन होते हैं, एक को बोलते हैं वृद्धिवर्धक हार्मोन, एक को कहते हैं वृद्धिरोधक हार्मोन। वृद्धि को वर्धित करने वाला, बढ़ाने वाला वृद्धिरोधक, और घटाने वाला या फिर उसमें कोई रोल प्ले ना करने वाला वृद्धिरोधक। अब इसमें तीन नाम आपको याद रखने हैं, कौन कौन सा? सबसे पहला नाम याद रखना है ऑक्सीन का, ऑक्सीन या ऑक्सीन। दूसरा नाम आता है जिब्रेलिन का, जिब्रेलिन का। और तीसरा नाम आता है इसमें आपका जिब्रेलिन के बाद साइटोकाइनिन का, साइटोकाइनिन का, ठीक है। वृद्धि रोधक हार्मोन में सिर्फ दो नाम आपको याद रखने हैं। एक का नाम रखना है एब्सिसिक एसिड, एब्सिसिक अम्ल, एब्सिसिक अम्ल, और दूसरे का नाम याद रखना है आपको इथाइलिन। इथाइलिन का यूज जो फल विक्रेता होते हैं फलों को पकाने के लिए करते हैं, कई बार ये क्वेश्चन आया हुआ है। एब्सिसिक एसिड, एब्सिसिक अम्ल का काम क्या है? यह पौधों की पत्तियों, फलों, इन सबको गिराने का काम करता है एब्सिसिक अम्ल। ऑक्सीन क्या करता है? ऑक्सीन और जिब्रेलिन ये दोनों का काम एक ही है। ये काम क्या करते हैं? वर्धन करने का, यानी लंबाई में बढ़ाई, ये लंबाई बढ़ाने का काम करता है पौधे की, जबकि जिब्रेलिन क्या करता है? पौधों की मोटाई बढ़ाने का काम करता है। साइटोकाइनिन कोशिका विभाजन के लिए उत्तरदायी है, नोट करते रहिए, कोशिका विभाजन के लिए उत्तरदायी है। बाकी आपको पीडीएफ में सारा मिल जाएगा, बस इतना ही याद रखना है आपको। अगर छोटे बौने पौधे हैं उनकी लंबाई बढ़ानी है, बौने पौधों की लंबाई बढ़ानी है तो जिब्रेलिन आपको काम करेगा, ठीक है। इतनी बात कंफर्म हो गई, ओके। चलिए आगे बात करते हैं। अब आपसे तंत्रिका कोशिका के फिगर के बारे में एक जानकारी। तंत्रिका कोशिका का ये फिगर है, आपको याद रखना है। ये फिगर सेंटर में क्या होता है? सेंटर में अपना केंद्रक होता है। इसके चारों तरफ ये धागे जैसी संरचनाएं निकली होती हैं जिसको डेंड्राइट कहते हैं, डेंड्राइट्स कहते हैं, ठीक है। और डेंड्राइट से नीचे की ओर देखिए एक पतली सी नली नीचे की ओर जाती है इस प्रकार से, इसको एक्सॉन या तंत्रिकाक्ष कहते हैं। एक्सॉन लिख दें यहाँ पे, एक्सॉन कहते हैं। और एक्सॉन लास्ट में एक ट्यूबुलर बॉडी के रूप में ख़त्म होता है जिसे सिनेप्टिक नोब कहते हैं, सिनेप्टिक नोड कहते हैं या नोब कहते हैं। बटन की तरह संरचना होती है। और इसी में एक केमिकल पाया जाता है जिसका नाम है एसिटोकोलिन, एसिटोकोलिन। और इसी एसिटोकोलिन से मैसेज एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसफर होता है, एक तंत्रिका कोशिका से दूसरी तंत्रिका कोशिका में ट्रांसफर होता है, जाता है, ठीक है। अच्छा, इसके ऊपर ये नीले रंग की कुछ कोशिकाएं पाई जाती हैं, इनको श्वान कोशिकाएं कहते हैं, श्वान कोशा। और एक शीथ लाइक स्ट्रक्चर बनाती है, शीथ लाइक मतलब कवरिंग बनाती है, जिस कवरिंग को माइलिन शीथ कहते हैं, माइलिन शीथ कहा जाता है, ठीक है। माइलिन शीथ या श्वान कोशिकाओं के बीच बीच में आप देख रहे हैं खाली स्थान है, इसको क्या कहा जाता है? रेनवियर का नोड कहा जाता है, रेनवियर का नोड कहा जाता है, नोड ऑफ रेनवियर। ये तो हो गई इसकी बातें, याद रखिएगा। तंत्रिका कोशिका का चित्र आप लोगों के लिए बहुत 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 इंपॉर्टेंट है। ठीक है, बढ़ेंगे आगे की ओर। अब एक चित्र आया था मस्तिष्क का, ये मस्तिष्क का फिगर है, ये भी आपको बना लेना है, ये आपके लिए और इम्पोर्टेंट है। एक बार नहीं, दो दो तीन तीन बार परीक्षा में आपके यहाँ पूछा गया है, जिसमें अगर मैं बात करूँ इसके डिवीज़न की तो मस्तिष्क को मुख्य रूप से तीन भागों में डिवाइड किया गया, अग्र मस्तिष्क, मध्य मस्तिष्क और पश्च मस्तिष्क। अग्र मस्तिष्क, मध्य मस्तिष्क और पश्च मस्तिष्क। अग्र मस्तिष्क को प्रोजेंसिफेलॉन, मध्य मस्तिष्क को मेजेंसिफेलॉन और पश्च मस्तिष्क को रोम्बोसिफेलॉन कहा जाता है। अगर ये शब्द याद नहीं हो तो कोई बात नहीं है, सिर्फ ये तीन शब्द याद रखिएगा। बढ़ेंगे आगे की ओर। ओके, चलते हैं। अब देखिए प्रमस्तिष्क के बारे में। देखिए सबसे पहली बात, अग्र मस्तिष्क में दो भाग होते हैं, एक होता है प्रमस्तिष्क, एक होता है डाइंसेफेलॉन। अग्र मस्तिष्क के दो भाग, प्रमस्तिष्क और डाइंसेफेलॉन। डाइंसेफेलॉन में फिर दो भाग होता है, एक हाइपोथैलेमस और एक थैलेमस। इस हाइपोथैलेमस की बात हमने किया था अभी जब पीयूष ग्रंथि की हम चर्चा कर रहे थे, और स्पेशली पश्च पिट्यूटरी की, पश्च पीयूष ग्रंथि की हम बात कर रहे थे, तो वहाँ मैंने बताया था कि ऑक्सीटोसिन और वैसोप्रेसिन दोनों कहाँ से निकलता है? इस हाइपोथैलेमस से निकलता है। राजी खुशी? ओके। ये प्रमस्तिष्क के बारे में याद रखिएगा कि पूरे मस्तिष्क का लगभग दो तिहाई भाग बनाता है। टू थर्ड पार्ट कौन बनाता है? यही प्रमस्तिष्क बनाने का काम करता है। किस चीज़ का काम करता है? सोचने के लिए मुख्य काम करता है। इसके अलावा याद रखने, सुनने, देखने, भूख जैसी ऐच्छिक क्रियाओं के बारे में भी इसमें जानकारी होती है। ठीक, ओके, बढ़ेंगे आगे की ओर। अब बात आती है मध्य मस्तिष्क के बारे में। ये आपके लिए थोड़ा सा कम इंपॉर्टेंट है, थोड़ा सा कम इंपॉर्टेंट है। इनमें अनेक तंत्रिका कोशिकाएं उपस्थित होती हैं। ये बात जान रखिएगा, यह संतुलन के लिए काम करता है और पेशियों के नियंत्रण का केंद्र है कि पेशियां कैसे काम करें, कितना मुड़े, कितना न मुड़े, है ना, इन सब का काम कौन देखता है? मध्य मस्तिष्क देखता है। और लास्ट में है पश्च मस्तिष्क। पश्च मस्तिष्क अनुमस्तिष्क तथा मध्य मस्तिष्क को मिला करके होता है। अनुमस्तिष्क, अनुमस्तिष्क मुद्रा, समन्वय, संतुलन, ऐच्छिक पेशियों की गतियों आदि के नियंत्रण के लिए रिस्पॉन्सिबल है, है ना। ओके, चलेंगे, बढ़ेंगे अगली स्लाइड की ओर। एक शब्द आता है मेरुरज्जु का, क्या है? स्पाइनल कॉर्ड। तो देखिए, ब्रेन जहां समाप्त होता है उसके नीचे एक ट्यूबुलर पोर्शन उतरता है, एक नलिका में उतरता है, और ये नलिका किसकी होती है? तो इस प्रकार से आपने देखा होगा रीढ़ की हड्डी में छल्ले पाए जाते हैं। ब्रेन से निकल करके ये नली इसी छल्ले में घुस जाती है, एंटर कर जाती है। ये नसों की एक श्रृंखला है।
अब इसमें ढेर सारी सूचनाओं को कंट्रोल करने के लिए पावर होती है, यानी ये उन स, उस समय काम करती है जब ब्रेन काम करने में असमर्थ हो, तब ये अपना रोल प्ले करती है। कौन? मेरुरज्जु। ठीक है, क्या लिखा है? मेरुरज्जु मध्य तंत्रिका तंत्र का वह भाग है जो मस्तिष्क में नीचे की ओर एक रस्सी के रूप में पश्च भाग में उतरता है। ठीक है, पश्च भाग में उतरता है और यह कशेरुकी, कशेरुकाओं के मिलने में जो लंबा कशेरुक दंड हो जाता है उसी के बीच में नली में चला जाता है। सारी बात बता दिया मैंने। अब इसमें क्या होता है, मस्तिष्क के कार्य अगर पूछा जाए, आवेगों का ग्रहण, मतलब कोई भी मैसेज को ग्रहण करता है। मच्छर बैठा, हाँ मैसेज पहुंचा, मच्छर बैठा है, ठीक। आवेगों की अनुक्रिया, अब मच्छर बैठा है तो मैसेज जाएगा कहाँ, ब्रेन के पास जाएगा। सूचनाओं का भंडारण, ढेर सारी सूचनाएं, अरे फलाने, ओहो तुम बुआ के लड़के हो, हैं, अच्छा अच्छा अच्छा, ताकि वो ट्रेन में मिला रहनी ना हम, हाँ सही कहत हुआ। तो ये सूचनाएं हैं, इनका भंडारण, फलनिया ढेमकिया कुल का सूचना रखेगा ये, और शरीर का संतुलन बनाए रखना। मास्टर साहब पढ़ा रहे हैं संतुलित होके, है ना। ओके चलिए आगे बढ़ते हैं। इसमें।
ओके, तो आपको इसमें मेनली क्या क्या पढ़ना है, केंद्रीय तंत्रिका तंत्र पढ़ना है, और केंद्रीय तंत्रिका तंत्र में दो बातें पढ़नी है, एक मस्तिष्क पढ़ना है और दूसरा आप लोगों को मेरुरज्जु पढ़ना है। मस्तिष्क में तीन बातें, अग्र मस्तिष्क, मध्य मस्तिष्क और पश्च मस्तिष्क, इतने में सेवा समाप्त, और मेरुरज्जु। अब बस एक स्पेशल टॉपिक मैंने कहा था कि दो शब्द हैं, उनको एक्सप्लेन करना है, मैं आप लोगों के लिए लेकर के आ रहा हूँ वही दो शब्द, ध्यान से बस सुन लीजिएगा, बहुत कुछ नहीं है। दो शब्द हैं इसमें, एक शब्द आपसे पूछा जाएगा प्रकाशानुवर्तन क्या है। पहला शब्द क्या है, प्रकाशानुवर्तन। दूसरा शब्द आएगा गुरुत्वानुवर्तन, और तीसरा बात आएगा रसायनानुवर्तन। बस तीनों शब्दों को सुन लीजिए, बहुत हवा चीज नहीं है। नुवर्तन का मतलब बस आप समझिए मुड़ने से, नुवर्तन मतलब मुड़ने से, प्रकाशानुवर्तन मतलब प्रकाश की ओर मुड़ना। किसकी ओर मुड़ना? प्रकाश की ओर मुड़ना प्रकाशानुवर्तन है। जैसे मैं कहूं, ये मान लीजिए कोई बीज है, किसी पौधे का बीज है, है ना, मैंने इसको जमीन में गोड़ दिया तो इससे दो चीज़ें निकलती हैं, एक जड़ का हिस्सा निकलेगा, दूसरा स्टेम का यानी तने का भाग निकलेगा। जो जड़ वाला होगा वो हमेशा नीचे की ओर ही जाना चाहेगा, क्यों? उसमें क्या दिख रहा है आपको? गुरुत्वानुवर्तन दिख रहा है, यानी पृथ्वी की ओर मुड़ेगा, और जो स्टेम वाला तने वाला भाग है वो किधर की ओर जाएगा? सूर्य की ओर जाएगा, प्रकाश की ओर जाएगा। तो उसमें कौन सा होगा? प्रकाशानुवर्तन। पराग कणों के खेल में कौन सा काम करता है? रसायनानुवर्तन। वो किसी केमिकल को एब्जॉर्ब करना चाहता है, वो रसायनानुवर्तन है। ठीक है, तो इस प्रकार से लगभग प्रयास किया गया कि पूरा आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से पूरा शॉर्ट में, एक शॉर्ट में इसको किस प्रकार से दिया जाए, एक घंटे में मैंने पूरा देने का प्रयास किया है। उम्मीद करते हैं आप लोगों को अच्छा लगा होगा। ओके, मिलेंगे अगली क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, नमस्कार, take care all of you, good night, love you all. बढ़िया से पढ़िएगा, आनंदित रहिएगा, खुश रहिएगा, स्वस्थ रहिएगा, मस्त रहिएगा। मिलेंगे अगली क्लास में। Okay, thank you.